आज देश का नाम चमकाने वाली कल्पना चावला की पुण्यतिथि है। आपको बता दें कि हरियाणा के करनाल में 1 जुलाई 1961 को जन्मी कल्पना चावला साल उन्नीस सौ सत्तानवे में पहली बार अंतरिक्ष यात्रा पर गई थी। कल्पना चावला एक ऐसी बेटी थी जिन्होंने भारत को गौरवान्वित किया था। भले ही आज कल्पना चावला हमारे बीच ना हो, लेकिन उन्होंने पूरे विश्व को ये संदेश दिया है कि भारत की प्रतिभा दुनिया के हर कोने में मौजूद है। भारत सहित अमेरिका ने कल्पना चावला के सम्मान में कई पुरस्कारों की घोषणा की है। आज उनकी पुण्यतिथि है, जिसके चलते पहली भारतीय महिला अंतरिक्ष यात्री कल्पना चावला को आज उनकी पुण्यतिथि पर श्रद्धांजलि दी गई है। पूरे देश में जगह-जगह कार्यक्रमों का आयोजन किया गया है। यहाँ ये बता दें कि वह राकेश शर्मा के बाद अंतरिक्ष यात्रा करने वाली दूसरी भारतीय बनी थी। कल्पना की मौत साल 2003 में कोलंबिया स्पेस शटल हादसे में हुई थी। शटल पृथ्वी के वातावरण में वापस प्रवेश करने के दौरान टेक्सास के ऊपर विघटित हो गया था। अंतरिक्ष में जाने वाली भारतीय मूल की पहली महिला कल्पना चावला का जन्म 1 जुलाई 1961 को करनाल, हरियाणा में हुआ था। उन्होंने अंतरिक्ष में 31 दिन 14 घंटे चौवन मिनट का समय बिताया था। कल्पना चावला की मृत्यु 1 फरवरी 2003 को कोलंबिया स्पेस शटल के दुर्घटनाग्रस्त होने से हुई। यहाँ आपको बता दें कि उनकी प्रारंभिक शिक्षा टैगोर पब्लिक स्कूल करनाल में हुई थी। कल्पना चावला को अपने नाम के अनुरूप ही अंतरिक्ष की दुनिया बचपन से ही पसंद थी और उन्होंने उसी के अनुरूप अपनी पढ़ाई एरोस्पेस इंजीनियरिंग से शुरू की थी। अपनी आगे की पढ़ाई के लिए वह अमेरिका चली गई और उन्नीस सौ चौरासी में टेक्सास यूनिवर्सिटी से एरोस्पेस इंजीनियरिंग में मास्टर डिग्री हासिल की। फिर इसी विषय में 1988 में पीएचडी भी कंप्लीट किया था। उन्होंने उसी वर्ष नासा के एम्स रिसर्च सेंटर में काम करना शुरू किया, जो पावर लिफ्ट कंप्यूटेशनल तरल गतिकी पर काम कर रहा था। वर्ष उन्नीस सौ पचानवे में कल्पना नासा में अंतरिक्ष यात्री के तौर पर शामिल हुई थी। कल्पना चावला का पहला स्पेस मिशन 19 नवंबर उन्नीस सौ सत्तानवे में शुरू हुआ। कल्पना अंतरिक्ष में अंतरिक्ष यान कोलंबिया से S T S eighty seven flight से गई थी। इस अंतरिक्ष यान ने केवल दो सप्ताह में पृथ्वी की दो सौ बावन परिक्रमाएं की थी।
कल्पना चावला ऐसा करने वाली पहली भारतीय महिला और राकेश शर्मा के बाद दूसरी भारतीय थी। वर्ष 2000 में चावला को अंतरिक्ष में अपनी दूसरी यात्रा के लिए चुना गया था। इस बार भी कल्पना एस टी एस एक अंतरिक्ष शटल कार्यक्रम में मिशन स्पेशलिस्ट के तौर पर काम कर रही थी। मिशन में कई बार देरी हुई और आखिरकार 16 जनवरी 2003 को अंतरिक्ष शटल कोलंबिया लॉन्च किया गया। ये एक विज्ञान और अनुसंधान आधारित मिशन था। इसमें पूरी टीम ने 24 घंटे दो शिफ्ट में काम किया था। कुल 16 दिन की उड़ान के दौरान चालक दल ने 80 से अधिक प्रयोग पूरे किए थे। फरवरी 2003 की सुबह अंतरिक्ष यान कोलंबिया को वापस पृथ्वी पर केनेडी स्पेस सेंटर पर उतरना था, लेकिन लॉन्च के समय तापमान को नियंत्रित करने वाले इंसुलेशन का एक अटैची के आकार का टुकड़ा टूट गया था और शटल की थर्मल संरक्षण प्रणाली को नुकसान पहुंचा था, जो कि शटल को गर्म होने से बचाती है। जैसे ही शटल वायुमंडल से गुजरी, इसमें गर्म हवा भर गई, जिससे ये अत्यधिक गर्म हो गया। शटल गोल गोल लुढ़कने लगा और अंततः कई टुकड़ों में टूट गया। जमीन पर गिरने से पहले शटल टेक्सास और लुइसियाना पर टूट गया था। यह सब एक मिनट से कम समय में हो गया और अंतरिक्ष यान में सवार सभी अंतरिक्ष यात्रियों की मौत हो गई थी। यदि यह हादसा 16 मिनट और टल जाता तो सभी यात्री वापस सुरक्षित उतर जाते। यहाँ आपको बता दें कि अंतरिक्ष शटल कोलंबिया में ये लोग गए थे। अंतरिक्ष शटल कोलंबिया में कल्पना चावला सहित कुल सात लोग सवार थे। आज भले ही कल्पना चावला हमारे बीच में ना हो, लेकिन उन्होंने पूरे विश्व को यह संदेश दिया कि भारत की प्रतिभा दुनिया के हर कोने में मौजूद है। वह खासकर महिलाओं के लिए प्रेरणा स्रोत भी हैं। Samachar Express भी आज उनकी पुण्यतिथि पर उनको शत शत नमन करता है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.